दोस्तों, Taarak Mehta शो में अभी जो स्टोरी चल रही है रंग तरंग रिसोर्ट के अंदर, जहां पर दोस्तों पोपटलाल बुरी तरह से फंस चुका है। अब दोस्तों पोपटलाल तो वहां पर स्टिंग ऑपरेशन करने आया था, वो कालाबाजारी करने वाले का, लेकिन दोस्तों अब ऐसा दिखाया जा रहा है कि वो खुद ही फंस गया है। पोपटलाल और भारती दोनों उस कालाबाजारी करने वाले के कब्जे में हैं। तो गाइस यहाँ पर ना पोपटलाल जो है वो स्टिंग ऑपरेशन करने के लिए आया था और दोस्तों अब जैसा कि आपको पता है कि जो कालाबाजारी करने वाले हैं वो और ज्यादा चौकन्ने हो चुके हैं और इसलिए दोस्तों वो पोपटलाल का जो वो पेन होता है कैमरे वाला वो ले लेके फेंक देते हैं। तो गाइस ये चीज तो पोपटलाल ने पहले भी सोची होगी कि अगर पोपटलाल को उनके द्वारा पकड़ लिया गया तो वो उसका पेन तो तोड़ के फेंकेंगे क्योंकि उसी में कैमरा लगा हुआ था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पोपटलाल का प्यारा छाता, उसमें वो अब कैमरा लगा के गया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर काफी सारे लोगों ने कमेंट किया और मेरे को मैसेज भी किया कि पोपटलाल के जो छाता है उसमें एक कैमरा लगा हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, वही कैमरा हो सकता है जिसके द्वारा पोपटलाल ये पूरा स्टिंग ऑपरेशन कर रहा हो। और आपने देखा होगा कि पोपटलाल अपने छाते को किस तरह से पकड़ कर ले जा रहा होता है जब वो कालाबाजारी करने वाले के पास जा रहे होते हैं, और जब पोपटलाल को धक्का मारा जाता है तब भी वो जो छाता है वो साइड में गिर देता है ताकि वो जो छाता है वो पानी में खराब ना हो या फिर वो जो गुंडे लोग हैं वो उसकी चेकिंग ना कर लें। इसी वजह से दोस्तों वो जो छाता है वो वहीं पे साइड में गिर जाता है और पोपटलाल पानी में गिर जाता है। अब दोस्तों वहां पर कालाबाजारी की जो शक्ल है, उसकी आवाज है, वो सब तो रिकॉर्ड हो ही गई होगी, जो कि दोस्तों आगे सबूत के तौर पर भी काम आएगा और आगे जो स्टिंग ऑपरेशन होना है, मतलब जो भी ये न्यूज चैनल पर दिखाने वाले हैं वो भी पूरा हो जाएगा। तो यानी कि दोस्तों ये जो भी कुछ हो रहा है पोपटलाल के प्लान के तहत ही हो रहा है। तो दोस्तों इसके बारे में आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।